नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का supercoaching IAS by Testbook में। तो दोस्तों, jammu kashmir के टूरिज्म का सुनहरा युग वापस लौट चुका है। जी हाँ दोस्तों, ये मैं नहीं कह रहा, स्टैटिस्टिक्स कह रहे हैं। आजादी के बाद से अब तक हाईएस्ट एवर टूरिज्म इस साल रिपोर्ट की गई है और ये साल में तो अभी काफी महीने बचे हुए हैं। 1.62 Crore tourist इस साल jammu kashmir विजिट किए हैं और ये बात हो रही है यूटी ऑफ j&k की। 1.62 Crore tourist आज तक का हाईएस्ट है सिंस Independence. तो आज की क्लास में हम चर्चा करेंगे आखिरकार क्या कारण है जिस वजह से ये रिवाइवल हुआ है। नंबर वन, एक कारण तो आप सभी को मालूम है, ये थंबनेल भी चीख चीख के कह रही है, आप तस्वीर देख रहे हैं, Article 370 का revocation और उसके वजह से कोई चीजें, कुछ चीजें हुई हैं जिस वजह से ये हुआ है। तो आइए आज हम जानेंगे इसी के बारे में, इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो जल्दी से देखते हैं न्यूज में क्या है। न्यूज में है 1.62 crore tourists visited Jammu and Kashmir this year, highest since independence. आजादी के बाद इतना नहीं हुआ था, पिछले 75 साल में किसी भी साल इतनी ज्यादा टूरिज्म देखने नहीं मिली थी। इससे पहले आगे बढ़े, आज का एक सवाल है, ज्योग्राफी से पूछा गया है, jammu kashmir से ही रिलेटेड सवाल भी पूछा है मैंने। तो दो स्टेटमेंट है, बताइए इनमें से क्या करेक्ट है। आप आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं एंड जो सही जवाब होगा एक्सप्लेनेशन के साथ उसको मैं हार्ट दूंगा। तो मेक श्योर आप अपना जवाब एक्सप्लेनेशन के साथ पोस्ट कर रहे हैं। तो न्यूज में क्या है? न्यूज में है दोस्तों 1.62 crore tourist Jammu and Kashmir visit किए हैं इस साल। ये हाईएस्ट है सिंस Independence एंड तीन डिकेड्स के बाद वापस jammu kashmir में टूरिस्ट्स वापस आना शुरू कर गए हैं। आ रहे थे इससे पहले भी, छुटपुट आते थे, लेकिन लाखों की तादाद में टूरिस्ट सालों बाद, रादर 30 साल बाद वापस jammu kashmir में देखने मिल रहे हैं। और इसके साथ कहा जा रहा है golden era of Kashmir tourism वापस आ चुका है। तो jammu kashmir में टूरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि अगर आप देखें तो ये बिगेस्ट सोर्स है एम्प्लॉयमेंट का jammu kashmir में। इसके सिवा अन्य सेक्टर्स भी हैं, हॉर्टिकल्चर है, सैफरॉन कल्टीवेशन होता है, एप्पल कल्टीवेशन होता है, एग्रीकल्चर भी होता है, लेकिन tourism is the biggest source of employment. ये jammu kashmir की इकोनॉमी में 7% कंट्रीब्यूट भी करता है। एंड इस साल अगर आप देखें तो रिकॉर्ड ब्रेकिंग 20.5 लाख टूरिस्ट इस साल आपको देखने मिले kashmir में, और 3.65 लाख अमरनाथ यात्री भी देखने मिले। कहां पर? kashmir में आपको ये देखने मिला है। ये all time high tourist footfall है kashmir वैली के लिए। याद रखिएगा यहाँ पे बात हो रही है kashmir वैली के लिए, जो नंबर है ये j&k के लिए एज अ होल है। तो kashmir वैली में भी इस साल record breaking highest tourist footfall देखने मिला है। पहलगाम, गुलमर्ग, सोनमर्ग, श्रीनगर, सारे hotels and guest houses 100% occupancy पर काम कर रहे थे। बहुत खुशी की बात है, jammu kashmir में वापस हालात नॉर्मल हो रहे हैं, रादर पहले से काफी बेहतर हो रहे हैं। तो अब यहां पर सवाल उठता है, आखिरकार ये जो रिवाइवल हुआ है, टूरिज्म रिकॉर्ड ब्रेकिंग हुई है, उसके पीछे क्या कारण है? दोस्तों सबसे पहला कारण है Article 370 का revocation.
वो एक ग्राउंड ब्रेकिंग था revocation. और उसके बाद अगर आप देखें तो अन्य फैक्टर्स हमने सामने लेकर के आ पाए। Article 370 के revocation के बाद से अन्य पॉलिसी मेजर्स हो पाए, जैसे हमने इंसर्जेंसी को, स्टोन पेल्टिंग को कंट्रोल किया है काफी ज्यादा। तो इस वजह से टूरिज्म के लिए एक अनुकूल वातावरण बना है। छुटपुट मामले अभी भी हो रहे हैं, पर वो छुटपुट मामले हैं, पहले वाली बात नहीं है जो पहले हर रोज पथराव, इंसर्जेंसी, ये सारी चीजें देखने मिलती थी। पहले की तुलना में आज हालात काफी बेहतर हैं। नेक्स्ट अगर आप देखें, एविएशन सेक्टर ने भी काफी चेंजेस किए हैं, जैसे कि डायरेक्ट फ्लाइट हुआ है, इंटरनेशनल फ्लाइट श्रीनगर के लिए डायरेक्ट आपको शारजा से मिल रहा है, तो पहले कोई इंटरनेशनल फ्लाइट नहीं था, अब देखने मिल रहा है। इसके सिवा श्रीनगर और जम्मू एयरपोर्ट्स रात को यहाँ पर फ्लाइट्स ऑपरेट नहीं करते थे, लेकिन अब उनको भी ऑपरेशनल कर दिया गया है। नाइट फ्लाइट्स भी आ रहे हैं श्रीनगर में और जम्मू में। बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इंफ्रास्ट्रक्चर में ही रेलवेज ने। रेलवेज ने भी अलग-अलग ब्रिजेस बना रहे हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा दुनिया की हाईएस्ट रेलवे ब्रिज जो बन रही है उसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। तो इसके सिवा देखिए तो कॉम्प्रिहेंसिव फिल्म पॉलिसी है jammu kashmir के लिए बनाई गई थी। अब तक इस साल में जब से पॉलिसी आई है 140 शूटिंग, फिल्म शूटिंग के परमिशंस हमें देखने मिले हैं, जिसमें वेब सीरीज भी है, फिल्म शूटिंग्स भी हो रही है। इन सबको यहाँ पर वापस से वापस से मूवी इंडस्ट्री आ रही है, फिल्म स्टूडियो भी यहाँ पर बनाया जाएगा jammu kashmir में रिसेंटली जल्द ही, जिस वजह से जो लोकल टैलेंट है वो भी इस प्रकार के इंडस्ट्री में घुस पाएगी और kashmir का जो आप देखें तो जो पोटेंशियल है वो दुनिया के सामने कैमरे के थ्रू आपके तक, आप तक पहुंचाएगी। आपको मालूम ही होगा jammu kashmir में रिसेंटली एक सिनेमा थिएटर भी वापस से लॉन्च हुआ है kashmir में, श्रीनगर में, एंड ये बहुत बड़ी बात है, सालों बाद वापस से थिएटर देखने मिल रहा है, लोग फिल्म देख रहे हैं श्रीनगर में। तो ये बहुत आप देखें तो एक कड़ा तमाचा है जो इंसर्जेंट्स थे उनके मुंह पर इस फिल्म के थ्रू आया है। इसके सिवा फाइनेंशियल सपोर्ट भी किया गया है। कई स्टेक होल्डर्स हैं टूरिज्म सेक्टर में, पोस्ट कोविड उनको काफी समस्या हुई थी जब टूरिज्म उस साल देखने नहीं मिली, तो उनको वापस से खड़ा किया गया अपने पैर में, तो उसके लिए फाइनेंशियल सपोर्ट भी दिया गया। तो वो भी कारण बताया जा रहा है जिस वजह से टूरिज्म इस साल रिवाइव की है। तो यही उम्मीद करता हूं कि आने वाले हर साल टूरिज्म की संख्या jammu kashmir में बढ़ती रहे और ये और बेहतर होता रहे और jammu kashmir पुनः अपने पांव पे खड़ा हो और एक नॉर्मल राज्य की तरह एक वो भी काम कर सके, नॉर्मल राज्य की तरह ही रहे। तो आज का सवाल था, आपसे मैंने पूछा था, तो बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो देखिए स्टेटमेंट वन इसलिए गलत हो जाता है, वैसे आंसर बी है। स्टेटमेंट वन इसलिए गलत हो जाता है, कारेवा बेसाल्टिक ओरिजिन के नहीं है, दे आर लेकुस्ट्रीन ओरिजिन, है ना। लेकुस्ट्रीन यानी एक पुराने टाइम में लेक हुआ करता था, जो ये ग्रेट हिमालयाज है। और यहाँ पे अगर आप देखें, ये मान लेते हैं this is great Himalayas and ये मान लेते हैं पीर पंजाल है। तो पीर पंजाल और ग्रेटर हिमालयाज के बीच में पास्ट में एक लेक हुआ करता था, क्योंकि जाहिर सी बात है ना, पीर पंजाल बाद में अपलिफ्ट हुआ है, ग्रेटर हिमालयाज पहले बने हैं, तो पीर पंजाल जब बाद में बन रहा था तो उस दौरान यहाँ से जो नदियां आती थी उसको ब्लॉक कर दिया था, ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया था, जिस वजह से यहाँ पे लेक बन गया था। ये लेक टेम्पररी था। साथ में क्या हुआ, इस लेक में काफी नदियां जो आई मिट्टी आके यहाँ पर डिपॉजिट कर दी, तो मिट्टी भी यहाँ पे जमी। फाइनली एक टाइम आया जब हाइड्रोलिक प्रेशर इतना हुआ कि पीर पंजाल को चीरते हुए ये पानी आगे बह पाया और पीर पंजाल में इस प्रकार से पासेस ड्रिल, ड्रिल हो गए, जिससे नदी का पानी फ्लो कर गया। तो ऑब्वियसली इस प्रकार से पानी तो बह गया लेकिन मिट्टी छूट गई। वही मिट्टी क्या है, कारेवा है। आज इस कारेवा के ऊपर जब झेलम बहती है तो वो क्या करती है, मियांडर करती है, बहती बहती है तो इस प्रकार से बेंड करती है सांप के जैसा। यूजुअली नदियां इस प्रकार से बेंडिंग पहाड़ों पे नहीं करती हैं, प्लेन्स पर करती हैं, लेकिन आप देखो तो झेलम क्या है, एक एक्सेप्शन है जो पहाड़ों पे इस प्रकार से बेंड कर पाती है। That is because of these karewas. Karewas देखने में कैसे होते हैं, कुछ इस प्रकार से हैं। तो आप देख रहे हैं दीज आर कारेवा डिपॉजिट्स जो आपको यहाँ पर देखने मिल रहा है। तो answer is B, that is two only. दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। यहाँ से आप टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। And obviously Testbook supercoaching आपके लिए लेकर के आए हैं सुपर टीचर्स, जिसमें आपको 30 प्लस वीडियो कोर्सेज मिलते हैं, 550 प्लस मॉक टेस्ट मिलते हैं, 500 प्लस स्टडी नोट्स मिलते हैं, 1000 प्लस डेली लाइव क्लासेस मिलते हैं एक्सपर्ट्स के द्वारा। इसके सिवा आप हमारे सुपर टीचर्स से भी देख सकते हैं, बहुत फेमस नाम है, बड़े-बड़े नाम है जो ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स में पढ़ा रहे हैं, वही आपको यहाँ पर भी पढ़ाने वाले हैं। तो जो वहाँ पढ़ा रहे हैं सेम कंटेंट आपको मिलेगा, तो आप निश्चिंत होकर supercoaching की सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इसके सिवा डेली लाइव क्लासेस हो रहे हैं हमारे द्वारा, तो उम्मीद करता हूँ आप वो जरूर देख रहे होंगे। वीकडेज पे ज्योग्राफी की क्लास मेरी होती है मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 बजे, इसी चैनल पे जरूर जुड़िएगा। इसके सिवा जो सब्सक्रिप्शन की कीमत है, एक साल की अगर आप सब्सक्रिप्शन लेने वाले हैं UPSC CSE की, तो उसकी कीमत है तीन हजार रुपए प्रति माह। पर जब आप कूपन कोड Kinjal यूज करेंगे तो आपको मिलता है 20% ऑफ, जिस वजह से ये सब्सक्रिप्शन की कीमत घटकर हो जाएगी करीबन चौबीस सौ रुपए प्रति माह। तो आपको इतने कम कीमत में UPSC CSE की सब्सक्रिप्शन मिलती है, तो मेक श्योर आप इसका फायदा उठाएं।